मेरठ में सर्विलांस टीम ने मेडिकल थाना पुलिस के साथ मिलकर एक गिरोह का भंडाफोड़ किया है। टीम ने गिरोह के तीन शातिर आरोपियों को गिरफ्तार किया है। ये आरोपी बेरोजगार युवकों को सरकारी नौकरी दिलाने के नाम पर ठगी करते थे। पुलिस ने आरोपियों के पास से तीन मोबाइल फोन, सोलह हजार पाँच सौ रुपए नकद, एक सफेद Santro car, Assam rifle, Delhi police, FCI, MES के फर्जी नियुक्ति पत्र, विभिन्न व्यक्तियों की ओरिजिनल अंक तालिकाएं, खाली व लिखे हुए स्टैम्प पेपर, मोहरे और 10 बैंक खातों की पासबुक व चेकबुक बरामद किए हैं। पुलिस अधिकारियों ने बताया कि इस गिरोह का मास्टरमाइंड योगेंद्र शर्मा है, जो कि अपने साथियों के साथ मिलकर बीए, एमए और बीएड किए हुए बेरोजगार युवाओं को सरकारी नौकरी दिलाने के नाम पर जाल में फंसाते थे। इनका नेटवर्क कई राज्यों में फैला है। हरियाणा, दिल्ली और उत्तर प्रदेश सहित कई राज्यों के बेरोजगार युवकों को army, Rajasthan police, Delhi police, Haryana police, Assam rifle, FCI एवं एमईएस आदि में नौकरी दिलवाने के नाम पर एक युवा से तीन से छह लाख रुपए तक लेते थे। गिरोह के सरगना योगेंद्र शर्मा ने पुलिस को पूछताछ में बताया कि वो अपने साथियों के साथ मिलकर ऐसे बेरोजगार युवकों को तलाशते थे जो इंटर, बीए और बीएड करने के बाद सरकारी नौकरी के लिए प्रयास करते थे। गिरोह के लोग ऐसे ही जरूरतमंद युवकों को अपने झांसे में फंसाते थे। उन्हें आर्मी, पुलिस, एफसीआई आदि में सरकारी नौकरी दिलाने के लिए तैयार कर लेते थे। इसके बाद उन्हें अपने साथ गाड़ी में बैठाकर लखनऊ या दिल्ली ले जाते थे, जहां किसी होटल में अपने गिरोह के दूसरे सदस्य से मिलवाते थे। गिरोह का एक ही सदस्य सरकारी विभाग का अफसर बनकर उनसे मिलता था और उनसे सभी जरूरी कागजात जैसे अंक तालिका, आधार कार्ड, जाति व निवास प्रमाण पत्र आदि अपने पास जमा कर लेते थे। इसके अलावा व्यक्ति की जरूरत व सरकारी विभाग के अनुसार तीन से छह लाख रुपए नौकरी दिलाने के नाम पर लेते थे। इस गिरोह में शामिल अन्य अभियुक्तों की तलाश में पुलिस प्रयासरत है।
ये देखिए, इसमें जो इनका मुख्य अभियुक्त है वो एम ए बी एड है और ये काफ़ी शातिर किस्म का व्यक्ति है। ये पहले किसी एक आदमी को इस तरह से अपने झूठे झांसे में फंसा के उनको फर्जी नियुक्ति पत्र देते थे। जिसको फर्जी नियुक्ति पत्र मिलता था वो बेचारा खुश होके अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में जो बेरोजगार होते थे ये इस बात को शेयर करता था और इस तरीके से और लोग इस झांसे में फंसते जाते थे।